Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, पिछले साल second ऑफ जून 23 को एनएमसी द्वारा एक गैजेट नोटिफिकेशन निकाला गया था जिसमें Common Counseling के बारे में कहा गया था। अभी काफी सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट है कि इस बार जो counseling होनी है NEET 2024 के लिए जो counseling होगी उसमें एक सेंट्रलाइज्ड counseling होगी या फिर जो पिछले साल 2023 में counseling सिस्टम अडोप्ट किया गया था उसी प्रकार से होगा। तो इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट्स दूर करने वाला हूं, वो भी प्रूफ के साथ में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो NEET 24 का इंफॉर्मेशन बुलेटिन NTA ने जारी किया है उसमें यह कहा गया है कि एमसीसी द्वारा 15% all india quota की counseling करवाई जाएगी और 85% state quota के लिए counseling कंसर्न्ड स्टेट अथॉरिटी द्वारा करवाई जाएगी। ये प्रूफ है, यानी कि इस इंफॉर्मेशन बुलेटिन के 25 नंबर पेजेस पर ये बात लिखी हुई है। इसमें लिखा हुआ है, ऑलरेडी इसमें ये लिखा गया है कि counselling for successful candidates for seat under 15% all India quota and 100% including 85% state quota central institute के और 100% सीट्स एम्स, जिपमर, बीएचयू, एमयू, डीयू, इन सब की counseling. इसके अलावा डीम्ड यूनिवर्सिटी की counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाएगी, ऐसा इसमें क्लियर लिखा गया है। इसके बाद में 85% कोटा के लिए भी यहां लिखा गया है कि the counselling for admission to the seats under control of state government oblique UT administrations, state university institute shall be conducted by the designated authority of the state government as per notification issued separately by authority concerned. तो मतलब यह है कि जो 85% state quota की और 100% private के लिए जो counseling करवाई जाएगी वो state quota state counselling authority द्वारा ही करवाई जाएगी। तो इस साल के लिए भी ये क्लियर है कि जो counseling होगी वो 2023 की तरह ही counseling होगी, मतलब 15% ऑल इंडिया के कोटा के लिए counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाएगी। साथ ही एमसीसी द्वारा बीएचयू, एएमयू और डीयू सेंट्रल जो यूनिवर्सिटी है और इसके बाद में डीम्ड यूनिवर्सिटी, ईएसआईसी, इन सब की counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाएगी। एएफएमसी के लिए registration भी एमसीसी द्वारा ही करवाए जाएंगे और state quota की counseling कंसर्न्ड स्टेट द्वारा ही करवाई जाएगी। जो पिछले साल counseling का रूल था यही इस साल भी counseling का रूल रहेगा। कुछ रूल्स हैं, admission रूल्स हैं, कुछ राउंड्स के रूल्स हैं, वो बदली हो सकते हैं, लेकिन जो counseling कंडक्टिंग अथॉरिटी है वो एमसीसी और स्टेट दोनों पिछली बार की तरह ही रहेंगे। ये NTA के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में क्लियरली मेंशन है, ये आप इसमें देख सकते हैं। आगे भी लिखा है, 26 पेजेस पर भी लिखा है कि जो एम्स, जिपमर, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, और आईपीयू के दो कॉलेज हैं, वीएमएमसी और आरएमएल, ईएसआईसी हैं, डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं, इन सब की counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाएगी। ये कंफर्म लिखा हुआ है, 15 परसेंट all india quota भी लिखा हुआ है इसमें, जो मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया है। और सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए भी बाकायदे NTA ने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में जारी कर दिया है। तो जो counseling प्रोसीजर है, जो counseling की कंडक्टिंग अथॉरिटी है, वो पिछले साल की तरह ही इस बार भी रहेंगी। MCC conducting counselling for 15 percent all India quota seats, 100 percent BHU open seats, AIIMS open 100 percent, JIPMER, MU 85 percent internal quota, VMMC, ESIC dental का, आईपी का भी ईएसआईसी का एमसीसी ही करवाएगा जो पिछले साल करवाया है, जामिया का ईएसआईसी की 15 परसेंट ऑल इंडिया की सीट्स प्लस आईपी कोटा की seat, एएफएमसी का ओनली registration, बीएससी नर्सिंग की 100 परसेंट seat के लिए ये सारा का सारा एमसीसी की counseling से करवाया जाएगा। मतलब ये है कि जो private इंस्टीट्यूट है और स्टेट के जो 85 परसेंट seat है उनका पिछले साल की तरह स्टेट counseling अथॉरिटी ही counseling करवाएगी। ये ऑफिशियल इंफॉर्मेशन है, बिल्कुल क्लियर है ये। अब जब ये सारी बातें हो रही हैं तो इसमें Common Counseling का जिक्र क्यों किया गया था पिछली बार के नोटिफिकेशन में, क्योंकि ये तो second ऑफ जून 23 का ही नोटिफिकेशन था, अभी तक इस प्रकार की Common Counseling का रूल लागू हो जाना चाहिए था। तो मैं आपको बता दूं कि Common Counseling का मतलब ये है, पिछली बार स्टेट्स के जो इंफॉर्मेशन ब्राउचर निकले हैं second जून के बाद, स्टेट्स के जो इंफॉर्मेशन ब्राउचर निकले हैं, इंफॉर्मेशन बुलेटिन निकले हैं, उनके जो admission प्रोस्पेक्ट्स हैं वो निकले हैं, उनमें सभी में Common Counseling के बारे में जिक्र किया गया है। ये कहा गया है कि डीजीएचएस के ऑर्डर के अकॉर्डिंग Common Counseling हेल्ड की जा रही है और उस Common Counseling के तहत admission लिया जा रहा है। ऐसा स्टेट्स के काफी सारे स्टेट्स के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में Common Counseling का जिक्र है उसमें। तो Common Counseling का मतलब यह है कि एक एमसीसी की तरफ से इंट्रा पोर्टल तैयार किया गया था पिछली बार, पिछली बार भी किया गया था, इससे पिछली बार भी किया गया था, और ये जितने भी सारे स्टेट द्वारा भी admission करवाए जाते हैं वो इंट्रा पोर्टल पर अपलोड किए जाते हैं, और एमसीसी द्वारा भी जो admission किए जाते हैं वो भी सारे इंट्रा पोर्टल पर अपलोड किए जाते हैं। तो वो Common Counseling है एक तरह से, यानी कि एक ऐसा पोर्टल है कॉमन जिस पर स्टेट के counseling admission, जो counseling के द्वारा करवाए गए admission है वो भी अपलोड किए जाते हैं और एमसीसी द्वारा भी उस इंट्रा पोर्टल पर ये admission अपलोड किए जाते हैं। तो ये इस प्रकार से ये Common Counseling का जिक्र किया गया है स्टेट के इंफॉर्मेशन ब्राउचर में। तो ये जानकारी थी Common Counseling के बारे में। वीडियो का सारांश यही है कि इस बार की counseling भी 2023 की counseling की तरह ही होगी, यानी कि जो counseling कंडक्टिंग अथॉरिटी है वो दोनों रहेंगी, एमसीसी भी रहेगा और स्टेट भी रहेगा। स्टेट 85 परसेंट स्टेट government कोटा की counseling करवाएगा और private की 100 परसेंट seat के लिए counseling करवाएगा, और MCC 15 percent all India quota plus open seat और बाकी डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए counseling करवाई जाएगी एमसीसी द्वारा। तो मैं सोचता हूं ये आपको बिल्कुल क्लियर हो जाए, हो गया होगा। फिर भी इसके बारे में अगर कोई रूल चेंज होगा आगे चल करके तो हम आपको बता देंगे। हालांकि एमसीसी के भी counseling रूल्स चेंज होते रहते हैं, जैसे पिछली बार रूल चेंज हुए थे, स्टेट के भी रूल चेंज हो सकते हैं, तो इस बार भी ये रूल चेंज हो सकते हैं। तो जो भी रूल चेंज होगा counseling के समय आपको बता दिया जाएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक व ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।